नमस्कार, उत्तराखंड विज्ञान शिक्षा अनुसंधान केंद्र में आपका स्वागत है। आ, हम लोगों का एक कार्यक्रम है जिसके माध्यम से हम जो व्याख्यान हैं उन विभिन्न व्याख्यान को हम उसका इलेक्ट्रॉनिफिकेशन करके उनका ई कंटेंट जनरेट करना चाहते हैं और इसके लिए हमारे विभिन्न विषय विशेषज्ञ पूरे जो राज्य से हैं और राष्ट्रीय स्तर के वैज्ञानिक हैं उनको हम यहाँ पर आमंत्रित करते हैं। उनके द्वारा ये व्याख्यान लिए जा रहे हैं और इसका अभिप्राय यह है कि ये इस प्रदेश के कोने कोने में हम विद्यार्थियों के पास ले जा सकें, ताकि ये चाहे मोबाइल के माध्यम से हो, चाहे उनके हैंड हेल्ड डिवाइसेस में हो, कंप्यूटर्स में हो, ये उसको देख भी सकें और इस इसके द्वारा विज्ञान के प्रति अभिरुचि जागृत हो सके। मैं आपका बहुत स्वागत करता हूँ।
प्रिय छात्रों, आज का हमारा वार्ता का शीर्षक है हवाई फोटो निर्वचन, फोटो इंटरप्रिटेशन, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं फोटो इंटरप्रिटेशन। इससे पहले मैं आपका ध्यान मेरे पिछले वार्ता को की तरफ आकृष्ट करना चाहूँगा कि हमने पहले सुदूर संवेदन के बारे में उसकी पृष्ठभूमि बताई थी। सुदूर संवेदन क्या है, क्या इसकी महत्ता है, वैज्ञानिक और अन्य रिसोर्स के फील्ड में इसको कैसे काम में ले, ले, लिया गया है, और इसके साथ साथ हमने ये बताया था कि कैसे आप इस पर टर्मिनोलॉजी परिभाषित करेंगे, जैसे फ़ोटो किसको कहते हैं, फोटोग्राफी का प्रादुर्भाव कब हुआ और कैसे हुआ, और फोटोग्राफी से फिर पुनर्जन्म सैटेलाइट रिमोट सेंसिंग जिसको कि उपग्रह सुदूर संवेदन कहा गया है, उसके क्या उसको कैसे परिभाषित किया गया था। पैमाना हमने बताया था, पैमाने में बताया था कि नक्शे का, मैप का क्या पैमाना होता है, कैसे उसको परिभाषित करेंगे, फोटो का पैमाना क्या होता है उसको परिभाषित करेंगे। ये आज आज चीज़ें हमने पूरे आपको फंडामेंटल उसमें बता दिए थे। आज हम अपना जो शीर्षक शुरू कर रहे हैं वो उसको हवाई फोटो निर्वचन, photo interpretation is an act of examining photographic images and judging their significance for the purpose of identification. तो सबसे पहले हमने हवाई फोटो निर्वचन की परिभाषित करेंगे। फोटो निर्वचन वस्तुओं की पहचान करने और उनके महत्व का आकलन के लिए फोटोग्राफिक छवियों की जांच कार्य के रूप में परिभाषित किया गया है।
निर्वाचक दूर से ही संवेदनशील डेटा का अध्ययन करता है और तार्किक प्रक्रिया के माध्यम से उसका पता लगाने, पहचानने, मापने और पर्यावरण, सांस्कृतिक वस्तुओं, पैटर्न, स्थानिक संबंधों के महत्व के मूल्यांकन का काम करता है। यह एक सूचना निष्कर्ष प्रक्रिया है। हवाई छायाचित्रों की कुछ अद्वितीय विशेष उपयोगिताएँ होती हैं। सबसे पहले it represents a larger area of land from a perspective view and provides a format that facilitate the study of object and their relationship. ये बहुत बड़े एरिया को आपको ऐसे टाइप दिखाता है और यह परिप्रेक्ष्य से देखने के लिए ज़मीन के बड़े क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करता है और एक प्रारूप जो कि वस्तुओं और उनके संबंधों की अध्ययन की सुविधा देता है, प्रदान करता है। एक सबसे बड़ी विशेषता फोटो एरियल फोटोग्राफ की है जो कि जिसके की ओवरलैपिंग के कारण इसमें ओवरलैप होता है, ओवरलैप मोर देन 50% इसमें ओवरलैप होता है। उसकी वजह से अगर हम स्टीरियोस्कोप के नीचे इसको देखें तो इसको थ्री डी व्यू इसका दिखाई देता है। तो overlapping pair of aerial photograph provide three D view under mirror stereoscope. Mirror stereoscope के नीचे जब हम इसको ओरिएंट करते हैं तो pair of overlapping photograph three D view दिखता है। थ्री डी व्यू का मतलब समझते होंगे, पूरे आपको आदमी खड़ा हुआ दिखाई देगा, पेड़ खड़े होते दिखाई देंगे और आपका जंगल जहाँ पर जिसको भी देखेंगे आप उसको थ्री डी व्यू में आपको पता लगेगा। और थ्री डी व्यू में देखने की वजह से इसको आइडेंटिफिकेशन, इसको पहचानना बहुत ही सरल होता है। Characteristic object not visible to human eye can be transform into photograph. कभी-कभी आप जो सामने से कोई चीज़ को नहीं देख पाते और माइन्यूटली उस इधर उधर आपके क्या क्या है, क्या चीज़ आपके अगल बगल में है उसको आप नहीं देख पाते, तो फोटो में उन चीज़ों को भी आपको दिखाई देती हैं। ये इसके बड़े एडवांटेज हैं और फोटोग्राफी में ऑब्जेक्ट को पहचानने के लिए ये चीज़ें बहुत ही काम आती हैं। Factors governing the quality of image, छवि गुणवत्ता नियंत्रण तत्व, फिल्म कैरेक्टरिस्टिक। अब फोटोग्राफी जब आप लेते हैं तो इसका हम देखते हैं कि फोटोग्राफी लेने से पहले फिल्म की क्या विशेषताएं हैं ये देखा जाता है। Season of the year and time of the day, और किस सीजन का फोटोग्राफ है और किस टाइम का फोटोग्राफ है, क्योंकि हमारे जो कवर हैं, पृथ्वी में जो आवरण हैं, डिफरेंट किस्म के आवरण उसको अलग-अलग सीजन में हाईलाइट करते हैं। जैसे आपका जंगल है, खेती है, खेती में धान की खेती आपको अगस्त, सितंबर, अक्टूबर में हाईलाइट कर होती है। और जंगल में जो है जिसमें उसको पत्तियाँ रहती हैं उसमें हाईलाइट होती हैं, जिसमें पतझड़ होता है उसमें हाईलाइट वो नहीं होता है। तो इसलिए सीज़न बहुत महत्वपूर्ण है। जब भी आप फोटोग्राफ लेते हैं उसमें फिल्म की विशेषताएँ देखनी पड़ती हैं और उसका सीज़न देखना पड़ता है। और एटमॉस्फेरिक इफेक्ट ये देखा जाता है कि बादल है, बरसात है और क्लियर स्काई है कि नहीं है, ये भी इसका देखा जाता है। अदरवाइज आपको ये जो भी आवरण है, पृथ्वी में आवरण है, वो ठीक से दिखाई नहीं देते हैं। Resolution of the photographic system, उसका फोटोग्राफी सिस्टम में स्केल का संकल्प क्या है, रिजोल्यूशन क्या है। और हाई रिजोल्यूशन फोटोग्राफी में आपको माइन्यूट से माइन्यूट चीज़ें दिखाई देती हैं। और स्केल भी अगर आपका स्मॉल स्केल फोटोग्राफी होती है, बड़ा से बड़ा सा बड़ा आकार का जो पृथ्वी का आवरण आकार होता है वो छोटा सा छोटा दिखाई देता है। और अगर लार्ज स्केल की फोटोग्राफी होती है तो छोटी छोटी चीज़ों को पहचानने के लिए उसमें काफ़ी सुविधा होती है और वह छोटे एरिया को दिखा देती है और छोटे छोटे चीज़ों को पहचानने में बहुत फ़ायदा इसमें है। स्टीरियोस्कोपिक पैरेलैक्स, स्टीरियोस्कोपिक पैरेलैक्स का मतलब ये हुआ कि अगर आप पर्सपेक्टिव प्रोजेक्शन फोटोग्राफ को जैसे कहते हैं, photograph is a perspective projection. Perspective projection के कारण आप अगर उसके नादिर पॉइंट और प्रिंसिपल पॉइंट से अगर दूर जाएंगे तो उसमें रिलीफ पैरेलैक्स ज़्यादा होगा। तो पैरेलैक्स आपको, पैरेलैक्स की परिभाषा, the apparent change in the object with the change of the observer. Object में चेंज आ जाता है अगर आप अपनी अपनी जो पोजीशन है उसको चेंज करेंगे। जो पेड़ दाईं तरफ को झुका हुआ लगेगा वही पेड़ आपको बाईं तरफ को झुका हुआ लगता है फोटोग्राफ में। ये प्रोजेक्शन पैरेलैक्स की वजह से होता है। और उसके अलावा चॉइस ऑफ फोकल लेंथ, जब फोटोग्राफी आप लेते हैं फोकल लेंथ की चॉइस ली जाती है, क्योंकि फोकल लेंथ जो है स्केल मतलब पैमाने के ऊपर काफ़ी निर्भर करता है। कॉमन फोकल लेंथ इसमें फोटोग्राफी में ग्यारह पॉइंट पाँच, पंद्रह पाँच सेंटीमीटर, पंद्रह सेंटीमीटर, इक्कीस सेंटीमीटर। और किसी दिए गए पैमाने पर कम फोकल लंबाई का उपयोग करना विमान में को कम ऊंचाई पर उड़ान भरने के लिए सक्षम बनाता है और एक अनुकूल आधार ऊंचाई अनुपात देता है जो बदले में बेहतर गहराई और ऊंचाई की अनुभूति को सक्षम बनाता है। At a given scale the use of shorter focal length enables the aircraft to fly at lower altitude and gives a favorable base height ratio, which in turn enables better of the depth and height.
In hilly country use of short focal length will result scale distortion as well as excessive image displacement and it will be making stereoscopic viewing of aerial photographs difficult. पहाड़ी भूभाग में कम फोकल लंबाई का उपयोग करने से स्केल विरूपण और साथ ही अत्यधिक छवि विस्थापन का परिणाम होगा और यह हवाई तस्वीरों के प्रतिबिंब देखने के लिए कठिनाई करेगा। Flying at very low height, generally below 500 metre, is not recommended because of air turbulence. आपने अगर 500 मीटर से नीचे अगर देखेंगे, एक तो एयर टर्बुलेंस होता है, एयर टर्बुलेंस हवाई अशांति जिसको कहते हैं, हवाई एयर टर्बुलेंस में एयरक्राफ्ट का डगमगाना शुरू हो जाता है और इसके अलावा छोटी छोटी पहाड़ियों का भी टकराने का डर रहता है। तो इसलिए 500 मीटर से नीचे उड़ान को रिकमेंडेड नहीं है। The use of 21 centimetre और 30 centimetre focal length lens for such large scale photography will provide clear details with less dead areas. इस तरह के बड़े पैमाने पर फोटोग्राफी के लिए 21 सेंटीमीटर या 30 सेंटीमीटर फोकल लंबाई लेंस का इस्तेमाल कम मत कम मत क्षेत्रों के साथ स्पष्ट विवरण प्रदान करेगा। एप्लीकेशन ऑफ एरियल फोटोग्राफी, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट आपका शीर्षक है। छाया चित्रों का क्या उपयोग है, क्यों छाया चित्रों से हमारे सुदूर संवेदन में क्या क्या हमें सूचना मिलती है, यह इसका एक, और किन किन क्षेत्रों में इसका हम इसको कर सकते हैं और इसकी यूनिक यूटिलिटी के से हमें क्या फ़ायदा होता है। जैसे थ्री डायमेंशनल व्यू आपको दिखता है और ज़्यादा से ज़्यादा एरिया एक आपको दिखाई देता है। ये अनबायस्ड पिक्चर होती है, इसमें किसी का कोई दोष नहीं, कोई मैनिपुलेशन नहीं है। जैसा आपको फ़ोटो है, किसी की फ़ोटो को कोई चैलेंज नहीं कर सकता है, ये भी एक इसमें गुण है। तो aerial photography is use for following qualitative and quantitative studies. A cartography, particularly in photogrammetric survey, which are often basis of topographic maps, forestry, land use and land planning, जैसे कार्टोग्राफी के लिए बहुत सक्षम है, फॉरेस्ट्री के लिए सक्षम है, land use land cover planning के लिए सक्षम है, जियोलॉजी, भूगर्भ शास्त्र, जियोमॉर्फोलॉजी, जल विज्ञान, पुरातत्व, पर्यावरण अध्ययन, पावर लाइन निरीक्षण, निगरानी, commercial advertising and artistic projection.
तो एक एक करके उसको लेते हैं। कार्टोग्राफी, कार्टोग्राफी जब आप मैप बनाते हैं, बहुत लार्ज स्केल का मैप बनाते हैं, उसमें आपको फोटोग्राफ काफ़ी हेल्प करता है, बहुत ही सहायता करता है, क्योंकि जब भी मानचित्र आप बनाते हैं ज़मीन में, आपका कन्वेंशनल मेथड से मानचित्र बनाते हैं तो आप कहीं ना कहीं कुछ न कुछ गलती करते हैं, कोई न कुछ कोई चीज़ छूट जाती है। अगर आपके सामने थ्री डायमेंशनल व्यू फोटोग्राफी दिख रहा है, हर चीज़ आपके सामने दिख रही है, तो कभी आप गलती नहीं करेंगे और जिस तरह से फोटोग्राफी होगा उसी तरह से उसका मानचित्रीकरण आप करेंगे। तो मैप बनाने के, जैसे topographical map survey of India 1945 से शुरू किया और आज भी survey of India aerial photographs को टोपोग्राफिकल मैप बनाने के लिए आधार बना रहा है। पहले, इससे पहले बहुत 1945 से पहले सर्वे ऑफ इंडिया वालों को काफ़ी दूर पहाड़ी क्षेत्रों में, पठारी क्षेत्रों में बहुत मेहनत करनी पड़ती थी, बहुत कैजुअलिटी हो जाती थी और उसमें ज़मीन में बैठकर, पहाड़ों में बैठकर इसको मैप बनाने में बहुत ही दिक्कत होती थी और बहुत कैजुअलिटी होती थी। तो फोटोग्राफी से इतना फ़ायदा है कि आप बिना वहाँ पर जाए ही फोटोग्राफ को स्टीरियोस्कोप के नीचे रख के उसको आप निर्वाचन करके उसका मानचित्रीकरण कर सकते हैं। कहाँ पर पहाड़ में क्या है, जंगल है, खेती है या कोई गांव है, गांव है तो कितना बड़ा है और शहर है तो कितना बड़ा है, कोई भी चीज़ आप उसको उसका विवरण उसका रेखांकित कर सकते हैं फोटोग्राफी के ज़रिए। और इसमें चांस गलती होने के चांसेस बहुत कम हैं और आप कोई चीज़ इससे छूटे भी नहीं। तो मैप बनाने के लिए, फोटो टोपोग्राफिक मैप बनाने के लिए, कोई भी मैप बनाने के लिए इसके लिए फोटोग्राफी का काफ़ी मदद मिलती है। इससे पहले जैसे मैंने पहले भी बताया था कि हमें बहुत प्रॉब्लम होता था और वर्ल्ड वार दो सेकंड से पहले काफ़ी हमने परेशानी सही इसमें मानचित्रीकरण के क्षेत्र में। फॉरेस्ट्री, वानिकी, दूसरा है वानिकी। आए दिन ये देखा जाता है कि फॉरेस्ट्री के क्षेत्र में काफ़ी काफ़ी बदलाव होते रहते हैं। कभी जंगल हरा भरा है, आज जंगल को काट दिया गया है, कल जंगल में आग लगी हुई है और जंगल का आपका घनत्व कभी बढ़ गया है, कभी कम हो गया है, कभी घास पशुओं को चराने से गंग जंगलों का विघटन हो गया है और आतंकवादी या कुछ भी चीज़, कोई भी आदमी जंगलों के अंदर छिप सकता है। पशु मतलब पशुओं का, आतंकवादियों का इधर उधर मतलब जंगल के अंदर जो भी विचरण हो रहा है, ये सब आप फोटोग्राफी के थ्रू देख सकते हैं। तो फॉरेस्ट्री में फोटोग्राफी का सबसे बड़ा यूज है कि उसके घनत्व को देखना और उसके कौन कौन से पेड़ हैं, जैसे चीड़ है, बांज है और चौड़ी पत्तियों वाले पेड़ हैं, नुकीली पत्तियों वाले पेड़ हैं और उष्णकटिबंधीय पेड़ हैं, तो कटीली झाड़ियों वाले पेड़ हैं, तो कहाँ कहाँ पर कौन से जंगल हैं और ये जंगल आपको कहाँ कहाँ पर फ़ायदा करेंगे और जंगलों का कहाँ कहाँ पर विरूपण हो रहा है, कहाँ पर नुकसान हो रहा है, और ये भी आपको सरकार को बता सकते हैं। और फॉरेस्ट्री और जंगल एक परिस्थिति परिस्थितिकी में सबसे बड़ी परिस्थितिकी है। मैराइन इकोसिस्टम के बाद फॉरेस्ट इकोसिस्टम सेकंड आता है। इतनी फॉरेस्ट है a striking feature of the earth surface. जहाँ भी आप जाएंगे हरा भरा देखेंगे, जंगल देखेंगे, आपको स्ट्राइक करेगा, आपके आंखों को अच्छा लगेगा। It is a striking feature of the earth surface. तो फॉरेस्ट्री के क्षेत्र में एक तो आपको फॉरेस्ट का थीमेटिक मैप बनाने के लिए इसे फोटोग्राफी की काफ़ी सहायता मिलती है, जो आए दिन आपको आपके गवर्नमेंट इन चीज़ों के लिए आपको कहते कि भाई फलाने मैप लाइए, फलाने मैप में फलानी जगह फॉरेस्ट में क्या बदलाव आया, कितना जंगल रह गया, कितना जंगल का विरूपण हो गया, कितना जंगल का नुकसान हो गया, कौन कौन से जंगल हैं और कौन कौन से जंगल आपके टिम्बर के लिए यूज आते हैं, कौन कौन से जंगल आपको विलेज कम्युनिटी के यूज में आते हैं। तो ये सब चीज़ें आप फोटोग्राफ से देख सकते हैं। इसके अलावा जंगलों के अंदर जो पेड़ हैं उनकी कितनी ऊंचाई है, उनका कितना आयत आपका क्षेत्रफल है, ऊपर से इसके जो पेड़ का जो ऊंचा है सबसे पहले उसका ये भाग है, ये उसका कितना है, इस तरह से आप उसका घनत्व भी नाप सकते हैं। लेकिन इस सब के लिए आपको ग्राउंड ट्रूथ करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बिना ग्राउंड ट्रूथ के आपको फॉरेस्ट्री इंटरप्रिटेशन या कोई भी इंटरप्रिटेशन सक्षम नहीं है। जियोलॉजी के क्षेत्र में भूगर्भ शास्त्र, भूगर्भ शास्त्र में ज़मीन के अंदर क्या है ये तो आपको पता नहीं, लेकिन भूगर्भ शास्त्र का इसका जो कोरिलेशन है वो फॉरेस्ट से है। कौन कौन से जियोलॉजी में कौन कौन सा फॉरेस्ट आता है, जैसे क्वार्टजाइटी है, क्वार्टजाइटिक रॉक है, आपका ग्रेनाइटिक रॉक है, ये अलग अलग तरह के जंगल को सपोर्ट करते हैं। तो आप जंगल एक बार जंगल को देख लेते हैं, फॉरेस्ट को देख लेते हैं, फॉरेस्ट किस तरह का फॉरेस्ट है तो वहाँ पर कौन सी जियोलॉजी होगी, ये इसका आप इंटर रिलेशनशिप लगा सकते हैं। जियोमॉर्फोलॉजी कैसी आकृति है, भूमि की आकृति कैसी है, पहाड़ है, पर्वत है, मैदान है, किस तरह की आकृति है, उसका भी आप निकाल सकते हैं। हाइड्रोलॉजी, जल विज्ञान, जल विज्ञान में ज़मीन की सतह में पानी कहाँ कहाँ पर है, कितना पानी है और कितने भूभाग में पानी है और जल के अंदर, ज़मीन के अंदर कितना पानी है, इसका भी आप आकलन कर सकते हैं। क्योंकि ज़मीन के अंदर पानी का आकलन करने के लिए वहाँ पर जियोमॉर्फोलॉजी काम में लाई जाती है। क्यों भू आकृति आप फोटोग्राफ से देख सकते हैं, तो भू आकृति का रिलेशनशिप आप जल जल के ज़मीन के अंदर जल से इसका रिलेशनशिप निकाल सकते हैं। तो कभी-कभी यहाँ तक हो सकता है कि फॉरेस्ट की वजह से, भू आकृति की वजह से और अन्य जितने भी साइन हैं भूमि के ऊपर, उससे पेन पॉइंट हो जाता है कहाँ पर किसके ज़मीन के अंदर कहाँ पर जल मिलेगा, कहाँ पर पानी मिलेगा। आर्कियोलॉजी, पुरातत्व सर्वेक्षण, पुरातत्व में कहाँ कहाँ पर पुराने खंडहर, पुरानी चीज़ें, वो पौराणिक चीज़ें विद्यमान हैं, कहाँ पर नुकसान हो गया है इनका, ये सब आपको पता लगता है। इन्वायरमेंटल स्टडी, ये भी बहुत बड़ा अध्ययन है। इसमें पानी है, जंगल है, आपका गांव है, जो भी पर्यावरण के अंदर का जितनी भी चीज़ें आती उनका आकलन भी आप फोटोग्राफ के जरिए कर सकते हैं। पावर लाइन का, पावर लाइन कहाँ से कहाँ जा रही है, जंगल से जा रही है या सड़क के किनारे किनारे जा रही है, इस तरह से पावर लाइन का निरीक्षण भी आप फोटोग्राफ में कर सकते हैं। सर्विलेंस, निगरानी, निगरानी कहाँ कहाँ हो सकती है, फोटोग्राफ के जरिए आप निगरानी भी कर सकते हैं। ये दुश्मनों का निगरानी करने के लिए और इधर जो भी आपको ज़मीन में जो भी चीज़ को देखना आप चाहते हैं उसकी निगरानी आप इससे कर सकते हैं। कमर्शियल एडवर्टाइजिंग, आर्टिस्टिक प्रोजेक्ट, ये व्यावसायिक विज्ञापन और कलात्मक परियोजनाओं में भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। फोटो इंटरप्रिटेशन मेथड, अब ये देखना है कि फोटो इंटरप्रिटेशन कैसे करेंगे। ये चीज़ें आप आइडेंटिफाई करेंगे पहले, पहले कोई चीज़ आपको आइडेंटिफाई करेंगे, आइडेंटिफाई करके आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, pair of overlapping photograph under mirror रख के आप पहले थ्री डी व्यू देखेंगे, उसका निर्वाचन करेंगे। अब निर्वाचन कैसे करेंगे, निर्वाचन करना सबसे बड़ा कठिन है। निर्वाचन मतलब उसका आकलन करना, इंटरप्रिटेशन करना सबसे बड़ा कठिन है। तो इसके लिए सबसे पहले है आपको फर्स्ट क्राइटेरिया आपका general idea about the topography and vegetation. General idea about the topography and vegetation. आप until unless you have the idea about that particular place where the photograph is concerned, the, for example, the photograph is pertaining to this area, you must have the general idea about the topography, vegetation of that particular place. Otherwise, how do you say what is what, how it appears on the photograph, how it appears on the ground. So, पहले क्राइटेरिया है आपको general idea about the topography and vegetation. और सेकंड आ रहा है ability of interpret to distinguish the following images. जैसे आपके पास ये एबिलिटी होनी चाहिए। एबिलिटी होने के लिए सबसे पहली बात है कि आपके पास आई एक्यूटी होना बहुत ज़रूरी है। थ्री डी व्यू का आपको देखना चाहिए, फोटोग्राफी जो स्टीरियोस्कोपिक व्यू है उसको आपको देखना बहुत ज़रूरी है। आपके अगर आपके आंखों में जैसे कहा जाता है कि आपका आई रेटिना की जो आपका डिस्टेंस है, उसका चार गुना आपका फ़ोटो बेस का डिस्टेंस है। तो इन दोनों में सामंजस्य होने की वजह से आपको थ्री डी व्यू दिखता है। अगर आपके आँखों में हल्का सा फुल्का भी कोई अंतर आ जाता है तो स्टीरियो विजन आपका नहीं बन पाता। तो स्टीरियो विजन आपका अगर नहीं बनेगा तो आपको चीज़ें दिखाई नहीं देगी, आप पहचान नहीं पाएँगे। तो कहते हैं कि सौ में से हार्डली एक आदमी या हज़ार में से कभी कभी एक आदमी ऐसा होता है जिसके स्टीरियो नहीं बनता है। अगर स्टीरियो आपका नहीं बनता तो फोटोग्राफी में आपको चीज़ें पहचान नहीं पाएँगे आप। तो उनके तत्व, अब चीज़ें पहचानेंगे कैसे पहचानेंगे? उनके तत्व हैं अलग अलग तत्व हैं। जैसे कलर एंड टोन। जैसे अगर किसी आदमी को अगर पहचानना है, फ़ोटो को पहचानना है तो अलग अलग किस्म के दुनिया में जितने भी लोग हैं, जितने भी प्राणी हैं, हर कोई अलग अलग ढंग से पहचाना जाता है। उनके, उनका कलर के कहीं पर अलग है, कहीं में उनका स्ट्रक्चर अलग है, कहीं में बोलने का ढंग अलग है तो कहीं पर लंबाई है, कहीं पर चौड़ाई मतलब अलग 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 जीवों के अलग अलग जंतुओं के और अलग अलग मानवों के अलग अलग किस्म के ये अवयव मिलेंगे आपको। तो उसी तरह से फोटोग्राफ में भी आपको कलर एंड टोन पहचानने पड़ेंगे। Tone is nothing but the light reflected from the object. Different object reflecting different kind of light. Some and tone can be identified at least ten grey scales. Black से लेके वाइट तक टेन ग्रे स्केल होता है। कोई भी आदमी ब्लैक एंड वाइट में टेन ग्रे टोन को पहचान सकता है। Black, light, lesser black, lesser black, lesser black, then grey, medium grey, light grey, very light grey, then white. तो इस तरह से आप अलग अलग टोन को पहचान लेंगे तो आपको अलग अलग ऑब्जेक्ट, चाहे वो जंगल हो, चाहे खेती हो, चाहे कोई इंडिविजुअल कोई भी चीज़ हो, उसको आप पहचान लेते हैं अलग अलग कलर की वजह से, अलग अलग टोन की वजह से। Texture, texture is a frequency of change and arrangement of tones. Frequency of change and arrangement of tones. Tone और टोन जिस तरह से जिस फ्रिक्वेंसी में चेंज होता है उसी फ्रिक्वेंसी में आपका टेक्सचर रहता है। टेक्सचर होता है जैसे आपके कपड़ों का टेक्सचर है, रफ टेक्सचर है, आपका मीडियम टेक्सचर है, आपका कोर्स टेक्सचर है, फाइन टेक्सचर है, नो टेक्सचर है। तो इस तरह से आप सोचिए कि टेक्सचर अलग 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 कवर के अलग अलग चीज़ों का, अलग अलग जंगलों का, अलग अलग तरह के जंगलों का और खेती का अलग अलग होगा। जैसे ग्रासलैंड है, ग्रास लैंड का फाइन टेक्सचर होता है। फाइन टेक्सचर मतलब फिफ्टी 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 परसेंट आपका टोन बदलता रहेगा, थोड़ा ब्लैक फिर white, then black then white, then इस तरह से टोन अगर स्मूथली अगर बदल-, बदलेगा तो फाइन टेक्सचर आएगा, क्यों ग्रास लैंड जो है ज़्यादा चेंजेस उसके ऊपर नीचे नहीं होता है। लेकिन जंगल जो है, जंगल आपका अगर डेंस फॉरेस्ट है, घना जंगल है, तो फाइन टेक्सचर आ जाता है, मीडियम टेक्सचर आ जाता है। अगर आपका डिग्रेडेड फॉरेस्ट है, कटा हुआ जंगल, थोड़ा कटा है, थोड़ा अच्छा है, फिर कटा हुआ है, फिर कम डेंसिटी, कुछ ज़्यादा डेंसिटी है, तो अगर ऐसा आपका विघटन है तो आपका रफ टेक्सचर आ जाता है। डिग्रेडेड फॉरेस्ट में रफ टेक्सचर आ जाएगा, कहीं पर कोर्स टेक्सचर आ जाएगा, कहीं पर फाइन टेक्सचर आ जाएगा। तो ये जो टोन टेक्सचर है, ये को आपको पहले ग्राउंड ट्रूथ के जरिए मिलाना पड़ता है। फोटो को ले जाइए ग्राउंड में और उसमें देखिए कि ये इसका टोन कैसा दिख रहा है, ग्राउंड में ये क्या है, और इसका टेक्सचर कैसा दिखता है, ग्राउंड में क्या है। तो एक बार आप इसका इंटरप्रिटेशन ग्राउंड को चेक करने कर, कर लेंगे और if once you will make up your mind then you can smoothly interpret the data. Shape बड़ा है, छोटा है, बड़ा है, किस तरह से उसका शेप है, किस तरह का दिखता है, या आकार से भी आप वस्तु को पहचान सकते हैं। साइज छोटा है, बड़ा है, किस तरह का उसका साइज है, इससे पहचान। शैडो, शैडो बहुत इम्पोर्टेंट है। फोटो में अगर शैडो न हो, हल्का फुल्का अगर शैडो न हो, जैसे पेड़ों का शैडो है किसी तरह का, तो शैडो भी उसको पहचानने में काफ़ी सहायता करते हैं। जैसे एक पेड़ है, कोनिकल शेप का पेड़ है, उसका शैडो जो कोनिकल आएगी, तो उसका जो शेप है आपको, जैसे देवदार है कोनिकल शेप में आता है, ओक है, बांज है डिफ्यूज शेप में आता है, लीची है डिफ्यूज शेप में आएगा, और आप जैसे, अ, बरगद का पेड़ है डॉम शेप में आएगा। तो शेप से भी प-, म-, आपको पहचान सकते हैं, उसकी शैडो से भी आपको पहचान सकते हैं। पैटर्न, किस पैटर्न, जैसे मैन मेड पैटर्न, अगर आदमी कोई पैटर्न बनाएगा तो उसके आपका लंबाई चौड़ाई हिसाब से काट के, जैसे जंगल में प्लांटेशन अगर आप करते हैं तो उसका कोई डेफिनेट पैटर्न आएगा, मैन मेड पैटर्न उसको बोलते हैं, लंबाई चौड़े का कोई पैटर्न होगा। अगर आपका नेचुरल पैटर्न होगा, नेचुरल पैटर्न में आपका हैफेजेट वे में आएगा, कोई मतलब डेफिनेट माप तौल नहीं होगा, लंबाई चौड़ी उसकी डेफिनेट नहीं होगी। तो पैटर्न इसे एसोसिएशन कहते हैं, a man is known by the company he keeps. Association, कोई भी पेड़ के साथ अगर दूसरी जो एक पेड़ पहचान लिया, दूसरा पेड़ पहचानने में नहीं आ रहा फोटो में, तो आप you can make up your mind that what may be the possibility of the another tree जो उसके एसोसिएट होगी, जो एसोसिएट उसकी होगी। जैसे, जैसे आपका साल के साथ आपका मेलोटस फिलिपाइनेंसिस आता है, सारी एसोसिएटिव फिलिपाइनेंसिस, टर्मिनलिया टोमेटोसा, टेरोकार्पस मार्सुपियम, तो ये एसोसिएट्स हैं। तो साल अगर कोई पर्टिकुलर टोन टेक्सचर मिल रहा है तो उसके साथ जो एसोसिएट होगा, अगर वो अगर छोटा है, अगर ठीक से दिख नहीं रहा है, तो उसका एसोसिएशन में आप उसको संलग्न कर सकते हैं, एसोसिएशन से भी आपको पता लग जाता है। तो फॉरेस्ट में एक नई चीज़ है, कि मान लिया जाए किसी फॉरेस्ट का, किसी पर्टिकुलर फॉरेस्ट का कोई एक फॉरेस्ट टाइप, कोई पर्टिकुलर फॉरेस्ट टाइप है, उसके उसी तरह का टोन टेक्सचर दूसरे फॉरेस्ट टाइप का भी मिल जाता है, तो आप क्या करेंगे, उसमें गलती कर जाएंगे। पता चला कि ओक का फॉरेस्ट आपको पाइन के फॉरेस्ट से जोड़ दिया या साल का फॉरेस्ट आपको ओक के फॉरेस्ट से जोड़ दिया, तो इस तरह से गलतियां कर जाते हैं। तो इसमें एक नई चीज़ आ होती है कि प्रोसेस ऑफ एलिमिनेशन। ये प्रकृति का रूप नियम है कि अलग-अलग जगह में अलग-अलग प्रजाति के पेड़ पौधे पाए जाते हैं। नेचुरल प्राकृतिक वे में अलग-अलग जगह में अलग-अलग में पाए जाते हैं। जैसे आपके ट्रॉपिकल कंट्री है, ट्रॉपिकल एरिया है, ट्रॉपिकल एरिया में ट्रॉपिकल पेड़ पाए जाएंगे, जिसमें उस पर, पर, पर्णपाती पेड़ पाए जाएंगे, डेसिडुअस ट्रीज पाए जाएंगे। जैसे आपका अनोगासिस लैटिफोलिया है, आपका सोरिया रोबस्टा है, और, और इस तरह के बहुत से पेड़ हैं जो आपको नीचे ट्रॉपिकल एरिया में पाए जाते हैं। सब ट्रॉपिकल में आपको पाइन पाया जाएगा, और पाइनस रॉक्सबर्गाई है, पाइन, इस तरह के पेड़ आपको पाए जाते हैं और उस तरह के अन्य, अन्य उसके एसोसिएट पाए जाएंगे। और इसकी प्रोसेस जो एलिमिनेशन का है, आपको अपने मन में ये बनाना पड़ेगा कि अलग-अलग अल्टीट्यूड में अलग-अलग जगह में अलग-अलग पेड़ पाए जाते हैं। एक बार इसकी नॉलेज अगर आपको है तो फोटो आपके सामने है, तो अगर मान लिया जाए इन पेड़ों के आपस में ही अगर टोन टेक्सचर अगर मिल रहे हैं तो भी आप उसको एल्टीट्यूड के हिसाब से अलग-अलग कर सकते हैं। तो process eliminate those forest vegetation whose presence in particular locality is not possible. उस वेजिटेशन को एलिमिनेट करना पड़ेगा आप जो उस पर्टिकुलर लोकेलिटी में पॉसिबल नहीं। फॉर एग्जांपल आपको हमने मसूरी का फोटो दे दिया, मसूरी और देहरादून का एक फ़ोटो दे दिया है। देहरादून में जो पेड़ हैं, जैसे देहरादून के नीचे आपको साल के पेड़ मिले, ऊपर जाते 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 आपको पहले थोड़ा पाइन मिला, फिर ओक मिल गया, ओक के बाद आपको देवदार मिल गया। अगर आप साल का टोन टेक्सचर अगर ओक के टोन टेक्सचर से या और किसी भी पेड़ से मिल गया है तो आपको इसमें गलती करने की संभावना बहुत ज़रूरी है, बहुत है। लेकिन अगर आपको नॉलेज है कि इस अल्टीट्यूड में, इस जगह में, इतनी ऊंचाई में साल नहीं पाया जाता, तो कभी भी उसको साल को इंटरप्रेट नहीं करके आप उसमें देखेंगे या तो ओक है या कोई और प्रजाति है, तो आप इसको साल किसी हालत में वहाँ पर नहीं देंगे, नहीं तो आप ब्लंडर करेंगे। तो साल आएंगे नीचे नीचे, सब ट्रॉप साल सब ट्रॉपिकल से नीचे ट्रॉपिकल एरिया में आएगा। सब ट्रॉपिकल में आपका ओक बानोक आ जाता है, जिसको हम बान बान कहते हैं पहाड़ों में, और उसके बाद फिर आपका देवदार आना शुरू हो जाए। तो आप प्रोसेस ऑफ एलिमिनेशन मतलब एलिमिनेट करेंगे, जो हज़ारों टाइप की आपकी प्रजातियां हैं उनको एलिमिनेट करिए, पर्टिकुलर प्रजाति में आप आएंगे तो उससे आपका इंटरप्रिटेशन सही होगा।
और चौथा आपका skill mental and visual acuity of the interpreter. आपकी स्किल मेंटल और विजुअल एक्यूटी, निरोचक की कौशलता, मानसिक और दृष्टि तीव्रता को इसमें काम आएगा। अगर ये चार चीज़ें आप अप्लाई करेंगे तो आपका इंटरप्रिटेशन बहुत ठीक रहेगा और आपके मैप बिल्कुल ठीक बनेंगे। अभी आपने इस वार्ता में देखा कि हवाई छाया चित्रों का कैसे इंटरप्रिटेशन किया जाता है और इंटरप्रिटेशन के क्या क्राइटेरिया है और किस तरह से आप विभिन्न आवरण, पृथ्वी में जितने विभिन्न आवरण हैं उनको पहचानेंगे, उनका क्राइटेरिया क्या है। और क्राइटेरिया में आपने चार चीज़ें पहचानी थी। पहले general idea about the topography and vegetation देखा था, प्रोसेस ऑफ एलिमिनेशन आपने देखा था, ability to identify the various pictorial elements आपने देखा था, स्किल मेंटल और विजुअल एक्यूटी आपने देखा था। और उससे पहले मैंने आपको ये बताया था कि जब फोटोग्राफी आप लेते हैं तो फोटोग्राफी लेने के लिए आपको पहले तो आपने ऑब्जेक्टिव डिफाइन करना पड़ेगा कि किस तरह के क्या आपका ऑब्जेक्टिव है। उन ऑब्जेक्टिव के हिसाब से आप उसको फिर फिल्टर कम्बिनेशन लगाएंगे, वो किस ऊंचाई पे विमान होना चाहिए, क्या उसका स्केल होना चाहिए और क्या सीजन होना चाहिए, क्या टाइम ऑफ द डे होना चाहिए, ताकि आप उस जो आपका ऑब्जेक्टिव है उसको आप फुलफिल कर सकें। तो photo interpretation, how to take the photography, what are the specification of the photographs and how to interpret the data and what are the usage of aerial photograph, ये आपने इस लेक्चर के अंदर पढ़ा।